नमस्कार किसान साथियों, Real Kisan चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। किसान साथियों, आज मैं आपको दिखा रहा हूं जैसे हमारे पीछे सरसों खड़ी हुई है, सरसों में किस अवस्था में कौन सी डोज और कितनी देनी चाहिए तो इसमें जो कि हमें बेहतरीन परिणाम मिले। जैसे कि मैं आपको पीछे भी एक वीडियो दे चुका हूं कि किस अवस्था में क्या करना चाहिए। ये जो सरसों का प्लांट है ये पूरा ऑर्गेनिक सेटअप का लगा हुआ है और इसमें इस समय में अगर हमें जो है ऑर्गेनिक स्प्रे देना है तो क्या देना है और रासायनिक देना है तो क्या देना है, ये दोनों ही बातें हैं। तो मैं पहले आपको इसका पूरा नजदीक से फोटो दिखाता हूं कि किस तरीके से ये सरसों है। जैसे आप देख रहे होंगे अभी ये फ्लावरिंग पर ही है और इसमें जो है छोटी छोटी सी ये निकलनी स्टार्ट हुई है। अभी इसमें निकलनी स्टार्ट ही हुई है क्योंकि अभी फूल पे है पूरा। यही समय है कि जो कि हमारा पूरा फूल एकदम से बैठ जाए और जब फूल पूरा हमारा बैठ जाएगा तो फली में कन्वर्ट हो जाएगा और इस समय हमें इसमें न्यूट्रिशन की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, क्योंकि अगर इस समय हमने पोषक तत्व इसमें पूरे नहीं किए तो ये फूल झड़ जाएगा और जो इसमें प्रोडक्शन आनी थी वो प्रोडक्शन नहीं आ पाएगी। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए सबसे अच्छा और बेहतरीन अगर आप इसमें इफ्को का सागरिका का स्प्रे डाल दें, वो जैविक में है, बहुत बेहतरीन परिणाम होने वाले हैं। आप इसमें जो है 500 सौ एम एल एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में डाल के और पूरा स्प्रे कर दें। अब समस्या ये आ गई किसान साथियों के पास कि इसमें स्प्रे कैसे करें खड़ी सरसों में, तो इसका बहुत ही अच्छा समाधान है कि जो डबल बैटरी की पंप आती है वो 45 फुट लंबा मारती है। तो जैसे आप देखोगे इसमें कि 45 फुट लंबा एक स्प्रे आप इधर से देते चले जाओ और एक स्प्रे आप उस वाली राउंड से देते चले जाओ, तो ये पूरा खेत जो है दो साइड से ही कवर हो जाएगा, क्योंकि उसमें गन नोजल लगा होता है और वो 45 फुट तक ये मार देती है। तो इस तरीके से हमें खेत के अंदर भी नहीं जाना पड़ेगा और पूरा स्प्रे फुहारा विधि से इसमें लग जाने वाला है और बहुत ही बेहतरीन। तो हमारे यहाँ ज्यादातर किसान साथी इसी तरीके से लगा रहे हैं कि वो डबल बैटरी की स्प्रे लाके उसमें नोजल, जो गन वाला नोजल होता है वो लगा के और इसमें स्प्रे दे देते हैं, क्योंकि ये 45 फुट की हाइट इसकी है भी नहीं, क्योंकि 45 दूनी 90 हो गया और 90 फुट की इसकी हाइट इस तरीके से नहीं है। और अगर है भी किसी किसान साथी का ज्यादा मान लो चौरस खेत है और इस तरीके से नहीं है तो वो बीच में से निकलता हुआ चला जाए, तो दोनों तरफ की स्प्रे वो कर देगा। तो ये इसका सिस्टम है। तो अगर आपको इसमें ऑर्गेनिक लगानी है तो आप इसको सागरिका का लगा दो और सागरिका के और अगर आपको रासायनिक करनी है तो ये समय बिल्कुल सटीक है जीरो बावन चौंतीस। अभी आप इसमें अगर जीरो बावन चौंतीस एक किलो एक एकड़ की आप इसमें फॉलियर स्प्रे डाल दें और साथ में इसमें कोई चिपको वगैरह ले लें जो सिलिकॉन बेस्ड हो वो ले लें और उसका स्प्रे मार दें, तो इस सरसों में इतना शानदार और बेहतरीन परिणाम आने वाला है। जैसे कि मैं इधर एक पड़ोस की देखो दिखाता हूं सरसों, इसकी क्या कंडीशन है, मैं आपको दोनों कंडीशन में दिखा रहा हूं। ये आप देखो, इस सरसों में आपको कोई रंगत नजर नहीं आएगी, पूरा खेत देखो आप खाली सा नजर आ रहा, आप इसको ऐसे देखो। लेकिन वहीं जिसमें थोड़ा सा ऑर्गेनिक डाला गया है और उसकी आप रंगत देखिए, एक खेत ये है, फर्क बिल्कुल एकदम सामने है। आप इसमें देखेंगे पूरा खेत एकदम भरा हुआ है और इधर ये देखिए आप, पूरा खेत ये खाली खाली है, जिसमें न तो कोई कल्ले खुटान हुए हैं और ना ही कोई इसमें दाने में दम आ रहा है। देखिए आप, पौधे में ही जान नहीं है। तो ये किसान साथियों जो है ये ऑर्गेनिक की ताकत है कि इसमें थोड़ा सा मटेरियल डाला गया और ये बम्पर पैदावार की ओर जा रहा है। तो इसमें अब एक स्प्रे जो है sagrika की लगने वाली है और sagrika की स्प्रे लगते ही ये बेस्ट एंड बेस्ट होने वाला है। और कोई रासायनिक खेती करता इसी स्टेज पर जब ये फूल की अवस्था फली बनने के कगार पे आए, जैसे इस तरीके से आपको मैं दिखाता हूं, जब ये इस तरीके से आने लगे, बस वही अवस्था होती है सारा फूल सेटअप करने की। तो इस समय अगर आप 05234 का स्प्रे देते हैं तो उस पर बेहतरीन प्रोडक्शन आने वाली है। किसान साथियों, अगर ये जानकारी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो। नमस्कार, धन्यवाद।